हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का अपनी इस यूट्यूब चैनल TopperGalaxy पर। फ्रेंड्स, इस वीडियो पे हम करेंगे एक बहुत ही ज़्यादा Chemistry का इंपॉर्टेंट टॉपिक का निपटारा, जो कि होने वाला है आपका IUPAC। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों जानेंगे आपका उपसहसंयोजन यौगिक के अंतर्गत IUPAC नामकरण कैसे करते हैं। काफ़ी ज़्यादा Chemistry का इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको पता ही है, और इसको हम लोग इस वीडियो में समाप्त करने वाले हैं। ठीक है, तो आप लोग बने रहिएगा, बिल्कुल आपको अच्छे तरीके से मैं समझाऊंगा कैसे करते हैं इसका नामकरण। इस प्रकार से बोर्ड परीक्षा में एक यौगिक आपको दिया रहता है, मतलब एक नहीं, यहाँ पर आपको पाँच नंबर के लिए वैसे ये पूछा जाता है, तो आपको दो से तीन क्वेश्चन रहते हैं। तो कैसे करेंगे इनका निपटारा, बिल्कुल आपको बने रहना है, बहुत ही अच्छे तरीके से मैं यहाँ पर कराने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर इसको ये समझ लीजिए, जो ये आपका पूरा है, ठीक है, एक यौगिक ऐसा रहेगा पूरा का पूरा। अब यहाँ पर एक देखिए बड़ा ब्रैकेट लगा है, तो ब्रैकेट के अंदर कुछ यहाँ पर एलिमेंट्स दिखे, कुछ तत्वों के नाम है, ठीक है, और यहाँ पर एक पूरा का पूरा यौगिक है, इसके बाहर भी है। तो अब इनका नामकरण कैसे करेंगे वो चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसके लिए सबसे पहली बात तो आपको क्या करना होगा, जब ऐसा यौगिक आएगा उसमें जो ब्रैकेट वाला पार्ट है और जो ब्रैकेट के बाहर वाला पार्ट है उसमें ध्यान समझिएगा, यहाँ पर उसको डिवाइड कर देना है। मतलब बोलेंगे भैया क्या इसको ऐसे करके डिवाइड करना है? जी हाँ, अब हमने इसको पहले कर दिया, मतलब पहले नहीं, हमारा पहले से था, बस हमने इसको डिवाइड कर दिया, मतलब कि अलग अलग कर दिया। अब देखिए दोस्तों, इसमें आप ये समझिए, जब आप ऐसा डिवाइड करेंगे, ध्यान से समझिएगा, आप बिल्कुल अभी करने वाले हैं, चुटकियों में आप कर देंगे IUPAC, कोई भी यौगिक आपको दे दिया जाए, अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगाकर यहाँ पर इसको समझ लेंगे। अब यहाँ पर इसको जब डिवाइड कर देंगे, आप बोलेंगे भैया यहाँ पर नामकरण जब स्टार्ट करेंगे नाम करना, तो इसमें कहाँ से करेंगे, शुरुआत कहाँ से करेंगे? तो देखिए जब आप डिवाइड कर देंगे दोस्तों, तो इसमें जो पहले पार्ट पड़ेगा इधर तरफ, ठीक है, तो जैसे मतलब हम लोग लिखना जब स्टार्ट करते हैं तो हमारा ये पार्ट पहले पड़ता है, तो जो पहले पड़ेगा उसे धनायन संकर बोलेंगे, और दोस्तों जो बाद में पड़ेगा उसे ऋणायन बोलेंगे। तो आपको क्या करना है, धनायन से ही नामकरण करना स्टार्ट कर देना होता है। ठीक है, कर देंगे, आप बोलेंगे इतना तो कर देंगे भैया। अब चलिए इसमें बोलेंगे कि इसमें भी दो यौगिक हैं, तो अब क्या करें, तो इसमें देखिए जो आपका यहाँ पर छोटा ब्रैकेट है इसके अंदर, इसको बोलते हैं लिगेंड। क्या बोलते हैं? तो भैया लिगेंड बोलते हैं। ठीक है, तो इसमें आप बोलेंगे ये तो हमारा लिगेंड हो गया, लिगेंड हमारा यहाँ पर है एन एच थ्री, ठीक है, और इसमें फोर लगा है, तो ये आपका फोर्थ हो गया, ये हमारा लिगेंड है। तो देखिए इसमें दोस्तों नामकरण करने के लिए पहले जो आपका आता है लिगेंड और इसकी संख्या, तो उसकी संख्या यहाँ पर चार है। आप बोलेंगे चार को भैया क्या बोलते हैं, तो देखिए आपको पता है एक तो आपका होता है मोनो, फिर इसके बाद दो को डाई बोलते हैं, तीन को ट्राई बोलते हैं, चार को टेट्रा बोलते हैं, पांच को पेंटा बोलते हैं, छह को हेक्सा बोलते हैं। इतना आपको पता है Chemistry में, तो बस कर लेंगे आप लोग इसमें बिल्कुल अच्छे तरीके से। चलिए चार है तो चार को बोलते हैं यहाँ पर क्या बोलते हैं, टेट्रा। तो हम लिखेंगे पहले टेट्रा, ध्यान समझिएगा, आपके सामने पूरा कर रहा हूं तो आप समझ जाएंगे। टेट्रा हो गया। और एन एच थ्री जो है आपका यहाँ पर एन एच थ्री, इसको भैया यहाँ पर ये अमोनिया है लेकिन अमोनिया नहीं बोलेंगे, इसको एमीन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एमीन बोलते हैं। जी हाँ कर देंगे। तो हम लोग यहाँ पर आ गए एमीन में, ठीक है, टेट्रा एमीन। तो आप बोलेंगे इसका काम तो हो गया, अब क्या आता है, तो अब यहां पर आता है जेड एन। जेड एन को क्या बोलते हैं, जिंक होता है यहाँ पर, ठीक है, जिंक। अभी एक चीज यहाँ पर है तो और आगे बताऊंगा जब यौगिक का नाम चेंज हो गया तो वैसा आपको तरीका बताऊंगा। अब जिंक लिखने के बाद इसी इसकी जो है ऑक्सीकरण संख्या लिखनी होती है। क्या लिखनी होती है, ऑक्सीकरण संख्या ब्रैकेट में रोमन संख्या में। तो देखिए इसकी ऑक्सीकरण संख्या यहाँ पर सेकंड होती है। आप बोलेंगे भैया सेकंड तो होती है लेकिन हमें भी तो बताइए कैसे सेकंड हो गई, तो ये आपके माइंड में क्वेश्चन आया होगा। चलिए इसको भी निपटारा कर देते हैं। देखिए ऑक्सीकरण संख्या जब आपको निकालना है यहाँ पर इस यौगिक की केंद्रीय धातु परमाणु की, तो क्या करेंगे आप लोग, जिसकी आपको निकालना होता है उसको हम लोग एक्स मान लेते हैं, ठीक है, यानी कि जो एक्स का मान आएगा वही आपकी ऑक्सीकरण संख्या हो जाती है। तो इसको हमने एक्स मान लिया। अब इसके बाद आइए इसमें, तो यहां पर आप जब आएंगे तो इसमें देखिए बीच में प्लस लगा देंगे और यहां पर क्या है, चार है इसकी संख्या, तो चार कर देंगे। और जो आपका एन एच थ्री है तो ये भैया उदासीन लिगेंड होता है। क्या होता है, उदासीन लिगेंड। तो इसमें उदासीन में क्या हो जाएगा, इसका चार्ज जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो फोर इंटू जीरो। फिर इसके बाद इसमें आते हैं तो इसमें यहाँ पर प्लस लगाइए और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर चीज को समझना है, क्या समझना है, तो भैया यहाँ पर आप जैसे इसमें टू रहेगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा टू कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर इसमें सी एल टू है। अब सी एल टू को जब कर देंगे तो यहाँ पर सी एल जो क्लोरीन होता है इसका आपका माइनस एक आवेश है इसमें, ठीक है, तो माइनस वन हो जाएगा। आप बराबर में क्या करना है, जीरो कर देना है। तो देखिए यक्स ये हो गया और यहाँ पर फोर इंटू जीरो यानी कि ये पूरा जीरो हो गया वाला टर्म, और यहाँ पर माइनस टू बचा, ठीक है। तो x माइनस टू बराबर जीरो, तो यहाँ से x का मान क्या आएगा, तो भैया बोलेंगे x का मान दो आ गया, तो मतलब दो आ गया तो हमारी ऑक्सीकरण संख्या क्या आ गई, दो आ गई। तो इसका हमारे यहाँ पर क्या हो गया, ये हमारा सेकंड, और इसको रोमन संख्या में लिखना है इसलिए यहाँ पर सेकंड कर दिया। तो ऐसे करके आपको ऑक्सीकरण संख्या निकालनी है प्रत्येक यौगिक में, ठीक है। अब आपको नहीं बताऊंगा, आपको तरीका पता चल गया कैसे निकालना है। जिसको निकालना है उसको एक्स मान लेना है, बाकी कैसा लिगेंड है, धनायन है, ऋणायन है, उदासीन है, वो चीज़ आप थोड़ा सा याद कर सकते हैं, या बाकी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको और भी करा दूंगा। तो ये हो गया। बाकी सी एल टू को बोलते हैं क्लोराइड, तो इसको हम लोग लिख देंगे क्लोराइड। तो इस प्रकार से पहले यौगिक का नामकरण आप लोग कर दिए, ठीक है। तो टेट्राएमीन जिंक सेकेंड क्लोराइड इसका हो गया नाम, ठीक है। अब आइए सेकंड नंबर पे। सेकंड नंबर पर वैसे आपको ब्रैकेट और बिना ब्रैकेट का जो पार्ट है उसको डिवाइड कर देना। यहाँ पर इसमें नामकरण ये पहले पड़ गया तो धनायन है, इसका करना स्टार्ट करेंगे तो इसको बोलते हैं के फोर को क्या बोलेंगे, पोटेशियम बोलते हैं भैया। तो चलिए पोटेशियम कर दिए हम लोग, पोटेशियम।
ठीक है, पोटेशियम, ये हो गया हमारा पोटेशियम। अब इसमें आते हैं तो यहां पर बोलेंगे भैया यहां पर लिगेंड तो हमारा सी एन है और इसकी संख्या छः है, तो इसका हमारा छः को हम क्या बोलते हैं, हेक्सा बोलते हैं, आपको पता है हेक्सा हो गया। अब आते हैं सी एन को बोलते हैं क्या, साइनो बोलते हैं, तो इसका हो जाएगा साइनो, ठीक है, साइनो। अब आएंगे इसमें, यहां पर थोड़ा सा चेंज होगा यार, क्या चेंज है तो देखिए, अब हम जब ये हमारा धनायन वाला पार्ट था पहले, तो इसमें हम लोग जिंक को लिखे थे तो डायरेक्ट जिंक कर दिए थे, लेकिन जब ये पार्ट ऋणायन में आ जाता है, जैसे कि ये आपके सामने है, तो केंद्रीय धातु परमाणु जो आयन है इसके साथ आपको एट जो है अनुलग्न जोड़ना है। अनुलग्न मतलब होता है बाद में, जैसे एफ ई आपका आयरन होता है, इसको आप क्या बोलेंगे, फेरेट बोल देंगे। यहाँ पर एट आपको लगाना है बाद में, तो आप इसको पढ़िए फेरेट, एट आपको समझ में आ रहा होगा। और बाकी इसकी ऑक्सीकरण संख्या तो हमारी सेकंड यहाँ पर भी आएगी इस प्रकार से। बाकी निकालने का तरीका बता दिया हूँ कैसे निकालना है, ये हुआ। आप देखिए तीसरा आपका इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, तो इसको भी डिवाइड कर दीजिए। अब इसमें के थ्री है तो आपका के थ्री आ जाए, के फोर आ जाए, के टू आ जाए, इससे मतलब नहीं है, तो पोटेशियम है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, पोटेशियम, पोटेशियम, ये हमारा पोटेशियम। तो चलिए पोटेशियम हम लोग लिख दिए, कोई दिक्कत नहीं भैया। पोटेशियम लिखने के बाद आप इसमें आइए, इसमें अगर आएंगे तो ये थ्री है, थ्री आपकी लिगेंड की संख्या है, तो थ्री को क्या बोलते हैं, ट्राई बोलते हैं, आपको पता है। अब ट्राई हो गया। सी टू ओ फोर, इसको बोलते हैं ऑक्सलेटो, क्या बोलते हैं, ऑक्सलेटो, लिगेंड का नाम है ये, ध्यान दीजिएगा, ऑक्सलेटो, ऑक्सलेटो, ठीक है, इस प्रकार से। तो यहाँ पर इसका हम लोग जो है लिख दिए ऑक्सीलेटो इस प्रकार से। तो ऑक्सीलेटो तो हो गया। अब यहाँ पर एल है एल्युमिनियम, तो अब बोलेंगे भैया इसको डायरेक्ट क्या एल्युमिनियम लिखना है, तो जी नहीं, एल्युमिनियम ही लिखेंगे। यहाँ पर इसमें जो है फेरेट की तरह एट इसमें भी आपको लगाना पड़ेगा, तो इसका आपका हो जाएगा एल्यूमिनेट, क्या हो जाएगा, एल्यूमिनेट, एल्यूमिनेट, ठीक है। बाकी यहाँ पर भी आप देखेंगे तो नेट मतलब एट आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो ये आपका जब ये पार्ट आपका ऋणायन हो जाता है तब इसमें आपको केंद्रीय धातु परमाणु के साथ एट जो है अनुलग्न जोड़ना होता है। एल्यूमिनेट हो गया, इसका ऑक्सीकरण संख्या लिखेंगे तो इसका थर्ड होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा थर्ड इस प्रकार से, ठीक है, ऐसे ये हो गया। फोर्थ नंबर है आपका Na, इसमें आपका पहले Na पड़ गया, तो अब यहाँ से डिवाइड कर दिए, Na को आप बोलते हैं सोडियम, क्या बोलते हैं, सोडियम। तो चलिए लिखते हैं सोडियम, सोडियम, ठीक है, सोडियम हो गया। अब इसमें आइए तो यहाँ पर टू है तो टू को क्या बोलते हैं, डाई, डाई, और यहाँ पर क्या है, ये साइनो है। अब तो बोलेंगे भैया इसको हम तुरंत कर लेंगे, डाई साइनो एजी, एजी को यहाँ पर क्या बोलते हैं, ये सिल्वर है, लेकिन यहाँ पर आपका क्या लिखा जाएगा, आर्जेंटेट लिखा जाएगा, अर्जेंटेट, क्योंकि एट हमें इसमें क्या लगाना है, अनुलग्न, तो अर्जेंटेट और यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन फर्स्ट, ठीक है, सेकंड सॉरी फर्स्ट हो जाएगा इसकी ऑक्सीकरण संख्या। बाकी निकालना तो मैंने बता ही दिया, और बाकी आपको और भी निकालना सीख लेना है, और प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट करके बताना है। ये हो गया। अब यहाँ पर आइए के टू, के टू को बोलते हैं पोटेशियम, ठीक है, पोटेशियम आपके सामने पूरा देखिए कर रहा हूँ, आपको ऐसे ही करके आना है और ऐसे यौगिक आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पोटेशियम, अब इसमें आइए, इसमें आई फोर, आई फोर को आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, पहली बात तो, तो फोर को हम बोल देंगे भैया, यहाँ पर चार लिखते हैं तो चार को हम टेट्रा बोलते हैं, ठीक है, चार को टेट्रा, यहाँ पर टेट्रा हो गया। इसके बाद आपका आई, आई क्या है ये, आयोडो, ठीक है, आयोडीन, आयोडो, तो यहां पर हो गया टेट्रा आयोडो। इसके बाद एच जी, एच जी क्या है, ये मरकरी है, लेकिन यहां पर ये नेगेटिव में है इसलिए मर्क्यूरेट बोलेंगे, ठीक है, मर्क्यूरेट, क्योंकि एट भैया हमें लगाना है इसमें अनुलग्न, मर्क्यूरेट और ऑक्सीडेशन नंबर सेकंड। तो इस प्रकार से आपको IUPAC करना है बच्चों। अब चलिए और भी कुछ यौगिक हैं, दस यौगिक आपको बताऊंगा, दसों इंपॉर्टेंट है, तो इनको भी चलिए कर देता हूं आपके सामने अच्छे तरीके से। अब आपको देखिए फिर से क्या करना है, यहां से इसको डिवाइड करेंगे, डिवाइड तो हम लोग कर देंगे, आप बोलेंगे भैया ये तो बहुत ईजी हो गया, तो जी हाँ बिल्कुल ईजी है। अब देखिए इसमें जब आएंगे तो यहाँ पर इसका लिगेंड की संख्या और इसका नाम, तो यहाँ पर चार है लिगेंड की संख्या, चार को क्या बोलते हैं, टेट्रा बोलते हैं, तो लिख दिए हम लोग टेट्रा, और इसको एमीन, टेट्रा एमीन। अब इसमें आइए सी यू, सी यू को अब देखिए यहां पर आप कॉपर डायरेक्ट लिख देंगे, क्योंकि भैया क्या है, ये आपका जो ब्रैकेट वाला पार्ट है ये धनात्मक हो गया, तो अब इसमें कोई आपको एट जोड़ने की जरूरत नहीं है। यहां पर क्या हो जाएगा, ये डायरेक्ट हमारा कॉपर हो जाएगा, ठीक है, कॉपर हो चुका है। अब इसके बाद इसकी ऑक्सीकरण संख्या भैया ब्रैकेट में, तो यहां पर इसकी सेकंड हो जाएगी, ठीक है, और ये क्या है आपका सल्फेट है, ठीक है, इसमें आप लिख देंगे सल्फेट एस ओ फोर यानी कि सल्फेट। तो ये क्या हो गया, टेट्राएमीन कॉपर सेकंड सल्फेट, ये इसका नाम हो गया। आइए सेवन नंबर, सातवां है आपका, इसको भी क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, तो यहाँ पर इसका नामकरण पहले करेंगे, तो यहाँ पर सिक्स है, सिक्स को क्या बोलते हैं, हेक्सा बोलते हैं, ठीक है, हेक्सा। लिगेंडो को पढ़ लीजिएगा आप लोग, हेक्सा, और ये क्या है, एन एच थ्री एमीन है, ठीक है, तो यहाँ पर भी एमीन हो गया, ज़्यादातर यही पूछे जाते हैं। तो हेक्सा एमीन और ये क्या है, प्लेटिनम, पीटी, पीटी को क्या बोलते हैं, प्लेटिनम, तो यहाँ पर ये हो जाएगा प्लेटिनम, प्लेटिनम, ठीक है, और यहां पर इसका फोर्थ होता है, क्या होता है, ऑक्सीकरण संख्या चार होता है, और सी एल फोर को क्या बोलेंगे, क्लोराइड, क्लोराइड, ये हो गया हमारा क्लोराइड। इस प्रकार से टोटल हमारे सात यौगिक आपके सामने हो चुके हैं। अब आते हैं नंबर एट, आठवां नंबर देखिए चेंज है, कैसे चेंज है भैया, यहाँ पर जो ब्रैकेट वाला पार्ट है ये पहले पड़ता था, अब ये बाद में आ गया, तो अब यहाँ पर थोड़ा सा फर्क पड़ेगा, यहाँ पर हमें Ni की जगह पर Ni में 8 जोड़ना पड़ेगा जब ये निगेटिव में आ जाता है। तो K2 को बोलते हैं, आप जानते हैं पोटेशियम, चाहे आपका 4 आ जाए, K4 K3 K2, तो पोटेशियम ही लिखना है। तो यहाँ पर लिख दिए हम लोग इसको क्या, पोटेशियम। चलिए तो ये हो गया पोटेशियम। अब इसमें आइए, ये वाला पार्ट है Ni और लिगेंड का यहाँ पर संख्या क्या है, 4 है, तो 4 को क्या बोलते हैं, टेट्रा, टेट्रा। और CN को क्या बोलते हैं, साइनो, तो टेट्रा साइनो। और इसमें निकिल, लेकिन भैया बोलेंगे कि इसमें 8 जोड़ना है हमें, तो क्या लिखेंगे, इसको निकिलेट लिखेंगे। क्या लिखेंगे, निकिलेट। तो यहाँ पर ये हो जाएगा निकिलेट, ठीक है, क्योंकि हमें 8 इसमें जोड़ना है अनुलग्न, निकिलेट हो गया। और इसकी ऑक्सीडेशन नंबर सेकंड होती है, तो ये हो जाएगा हमारा पोटेशियम टेट्रा साइनो निकिलेट सेकंड, ये इसका नाम है। चलिए 9 नंबर आइए, नौवें में देखेंगे आप लोग, यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो सी ए टू, सी ए टू मतलब कैल्शियम है ये, तो यहाँ पर इसको पहले लिख देंगे कैल्शियम, ठीक है, कैल्शियम, ये हमारा कैल्शियम हो गया। अब आइए इसमें, इसमें जब आएंगे तो यहाँ पर इसकी संख्या क्या है लिगेंड की, 6 है, तो बोलेंगे भैया यहाँ पर इसका हो गया हेक्सा, ठीक है, हेक्सा। और सी एन को क्या बोलते हैं, साइनो, तो यहाँ पर हो गया हमारा साइनो। अब इसमें आते हैं एफ ई, एफ ई में हम लोग यहाँ पर आयरन लिख सकते थे, लेकिन क्या करेंगे, यहाँ पर हमें फेरेट लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये वाला जो ब्रैकेट का पार्ट है उपसहसंयोजन क्षेत्र का पूरा नेगेटिव है, ऋणायन संकर है, और ऋणायन संकर में के जो आपका केंद्रीय धातु परमाणु होता है उसके साथ आपको 8 अनुलग्न जोड़ना पड़ता है, ये नियम है। तो इसमें आपका हो जाएगा ये फेरेट, ठीक है, मैंने कई बार गला फाड़ फाड़ के आपको बताया है कि आपको 8 जोड़ना पड़ेगा, तो फेरेट हो गया। बाकी इसकी ऑक्सीडेशन नंबर सेकंड, ये हमारा कैल्शियम हेक्सासाइनोफेरेट सेकंड। देखिए कितना यार इजी है, एकदम हलवा ट्रिक है, बस आपको समझना पड़ेगा। अब नंबर 10, दसवें में आइए, देखिए दसवां नंबर क्या कह रहा है, इसको भी चलिए डिवाइड करिए पहले तो। अब इसमें लिगेंड की संख्या पहले देखिए, सबसे पहले क्या लिखना होता है जब ऐसा आ जाए पहले ये वाला पार्ट, तो लिगेंड की संख्या पर नजर आपकी जानी चाहिए। लिगेंड की संख्या क्या है, 6 है, तो 6 को हम बोलते हैं क्या, हेक्सा, हेक्सा बोल दिए। अब आते हैं भैया एच टू ओ। अब आप सोचें कि क्या ये भैया जल है, जी नहीं, जल नहीं है यहाँ पर दोस्तों, इसको बोलते हैं एक्वा। क्या बोलते हैं लिगेंड का नाम, एक्वा। तो यहाँ पर ये क्या हो गया, हेक्सा एक्वा। अब आते हैं एफ ई पर। अब यहाँ पर देखिए इसमें फेरेट नहीं लिखना, यही डिफरेंट देख लीजिए। इसमें हम लोग इसको एफ ई को फेरेट लिखे थे क्योंकि ये आपका ब्रैकेट वाला पार्ट नेगेटिव में था, लेकिन ये ब्रैकेट वाला पहले है तो एफ ई को डायरेक्टली आपको आयरन लिखना पड़ेगा, इसमें फेरेट नहीं लिखना, आयरन, आयरन लिख दिए। अब इसमें ऑक्सीडेशन नंबर तो थर्ड होता है, तो थर्ड लिख दिए।
अब C L three C L three को आप यहाँ पर सी एल टू आ जाए, सी एल थ्री आ जाए, सी एल फोर आ जाए, मैंने बताया कि आपको क्लोराइड, क्लोराइड से मतलब, तो यहाँ पर ये क्या हो गया आपका क्लोराइड, ठीक है, क्लोराइड। अब दोस्तों आपका ये दस जो मैंने बताया ये पूरा IUPAC का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आपको एक वीडियो ऐसा आएगा जिसमें आपको आयन लगे हुए मिलेंगे। अब आप सोचेंगे भैया ये क्या है, तो उसमें आपकी ऊपर साइड ऐसे करके टू प्लस थ्री प्लस ऐसे आयन लगे रहते हैं, ठीक है, और कुछ चीज़ें और भी रहते हैं, डबल लिगेंड आ जाते हैं, तो उनको कैसे करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं वो चीज़ें क्लियर करूंगा। आज के इस वीडियो का मेरा मकसद यही था कि आपकी जो बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है, जो IUPAC को लेकर आपको टेंशन है वो क्लियर हो जाए। बाकी हम लोग स्टैंडर्ड लेवल का भी जानेंगे, तो आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, टेंशन नहीं लेना, मैं आपको ऐसी चीज़ें प्रोवाइड कराता रहूंगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।